प्रश्न निर्माण होता है कि डीएनए और आरएनए ये सारे प्रतिलेखन और भाषांतरण किस प्रकार करते हैं, ये सारी प्रक्रिया कोशिका में कहाँ होती है। इस बात को समझने के लिए डीएनए और आरएनए की संरचना समझना जरूरी है। न्यूक्लिक अम्ल, इन दोनों के अणु बहुलक होते हैं, अर्थात वे लंबी सी श्रृंखला में होते हैं। मोनोमर या न्यूक्लिक अम्ल की दोहराई जाने वाली इकाई को न्यूक्लियोटाइड्स कहते हैं। ये मोनोमर तीन चीजों से निर्मित होते हैं। एक, पेंटोज शर्करा, डीऑक्सीराइबोज शर्करा डीएनए में और राइबोज शर्करा आरएनए में। नाइट्रोजनियस बेस, प्यूरिन, फॉस्फोरिक अम्ल, डीएनए आरएनए की श्रृंखला। ये तीनों आकार एक न्यूक्लियोटाइड्स बनाते हैं और डीएनए और आरएनए इन न्यूक्लियोटाइड्स की श्रृंखला होती है। हर एक न्यूक्लियोटाइड्स एक दूसरे से फॉस्फोडिएस्टर से जुड़कर के बंध बनाते हैं। डीएनए ऐसी दो श्रृंखलाओं से बनता है और वे दोनों एक दूसरे के सामने रखी जाती हैं, पर वे एक दूसरे से समांतर नहीं होती हैं। आरएनए ऐसी ही एक श्रृंखला से बनता है। यहां पर हम डीएनए में प्रस्तुत न्यूक्लियोटाइड्स की दो श्रृंखलाओं की विस्तारित आकृति देख सकते हैं। हमने अपनी पिछली कुछ स्लाइड्स में शर्करा, बेस और फॉस्फेट की जगह ब्लॉक्स देखे थे। अब यहां पर हम उन अणुओं की वास्तविक रासायनिक संरचना देख सकते हैं। इन दो आकृतियों की तुलना कीजिए। दाहिने हाथ की आकृति में धागे एक दूसरे से जिस प्रकार बंध बनाते हैं, हम ठीक उसी प्रकार से देख सकते हैं। एक धागे में शर्करा में प्रस्तुत ऑक्सीजन के परमाणु ऊपर की ओर मुंह किए हुए हैं, वहीं दूसरे धागे में वे नीचे की ओर मुंह किए हुए हैं। इसे ही डीएनए के किनारों की असमांतर प्रकृति कहा जाता है। आपने आपकी नौवीं की पुस्तक में डीएनए की दो फीतों जैसे आकृति देखी होगी। क्या आपको लगता है कि जो फीते जैसी आकृति आपने पहले देखी थी और आकृति जो आप अभी देख रहे हैं वे एक जैसी हैं? क्या उनकी संरचना अलग-अलग है? इसका उत्तर है नहीं। एक ही संरचना को दो अलग प्रकार से दर्शाया गया है। चलिए समझने की कोशिश करते हैं कैसे। फीते की आकृति में फीते डीएनए की दो श्रृंखलाओं को दर्शाते हैं जो शर्करा और फॉस्फेट समूह से निर्मित है। इसे शर्करा आधार और नाइट्रोजनियस बेस कहा जाता है जो इस पृष्ठवंश से जुड़े हुए होते हैं। ये हाइड्रोजन बंध के कारण एक दूसरे से जुड़े होते हैं। इस प्रकार ये दोनों श्रृंखलाएं जुड़ी होती हैं। ये दोनों श्रृंखलाएं एक दूसरे से बंध बनाने के बाद एक दूसरे से इस प्रकार लिपटती हैं कि जिससे दोहरी कुंडलित वक्रता वाली संरचना डबल हेलिक्स निर्माण होती है। यहां पर मैं ये संरचना दो अलग रंगों के फीतों द्वारा दिखाने वाला हूं। कभी-कभी डीएनए की दो धागे उसके मूल की जोड़ियों के क्रम के द्वारा भी दर्शाई जाती है।
हर के मूल जोड़ी की लंबाई 0.34 नैनोमीटर होती है और मानवों के डीएनए में इस प्रकार की तीन गुना 109 मूल जोड़ियां हैं। इसी कारण डीएनए की कुल लंबाई लगभग एक मीटर हो जाती है। अगर हम कोशिका का औसतन आकार एक माइक्रोमीटर लें तो ये लंबाई काफी मानी जाएगी। अब सवाल उठता है कि इतना बड़ा डीएनए कोशिका के अंदर किस प्रकार समा जाता है? सिर्फ कोशिका के अंदर नहीं, वरन कोशिका के केंद्रक के अंदर जो इससे भी छोटा होता है। इसका उत्तर है लच्छा बनाकर। आपने कभी टेलीफोन के तारों को देखा है? वे किस प्रकार लच्छे में होती है? ठीक उसी प्रकार से। इस प्रकार लच्छों के कारण डीएनए इतना सुगठित हो जाता है कि वो कोशिका के केंद्रक के अंदर समा जाता है। यहां अगर आप ध्यान से देखें तो हम देख सकते हैं कि जैसे जैसे लच्छा बनता जाता है, आकार अधिकाधिक सुगठित होता जाता है। जब हम इसे छोड़ देते हैं तब वो अपने मूल आकार में आ जाता है। डीएनए को इस लच्छेदार स्थिति में रखने के लिए काफी ऊर्जा की आवश्यकता होती है। कोशिकाओं में यह कार्य प्रथिनों के समूह द्वारा किया जाता है, जिसे हिस्टोन कहते हैं, या फिर पैकिंग प्रथिनों द्वारा डीएनए की संरचना को बरकरार रखा जाता है। जब जब कोशिकाओं को जरूरत होती है उसके अनुसार डीएनए के इन लच्छों को खोला जाता है।